जै श्री कृष्णा प्रिया दर्शय को आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पर दर्शय के आपको पिछला वीडियो याद हो तो मैंने आप लोगों को भरत की एकोनोमिकल कंडिशन क्या रहेगी आने वादे समय में जब पूरी दुनिया में आर्धिक मंदी होगी उसके संधर में आपको एक वीडियो दिया था उसी तथे को जब मैं एनलेसिस कर रहा था तो उसमें कुछ और तथे भी मेरे सामने आए हैं जिसको मैं आज इस वीडियो के मात्यम से आप लोग के सामने लख रहा हूं दर्शो के दिम 2023 से और 2025 तक की बात करें दो सानों की तो ब्रह्माण में ग्रहों के स्थि बिल्कुल इसपस्ट है कहीं कोई उसमें किसी को संदे नहीं होना चाहिए कि ये परिस्थि बनेंगी तो उसका क्या इंपैक्टिस धरती पर होगा और उसका पहले से ही प्रभाव हम हमें कई बार ग्रहें देवी चुके हैं 2020 में भी वैसे ही परिस्ति बनेगी हमने संसार को किन परिस्तियों में देखा हमें याद है 2021 में बनी हमें याद है 2025 में बनेगी तो हमें 2020 और 2021 याद जरूर आएगा लेकिन उससे पहले 2024 में भी परिस्तिया विकट बनेगी और 2023 में परिस्तिया हमारे सामने हैं इसलिए दर्शकों 2020 से लेकर 2025 अगर अब इन 6 सालों के बात करें 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 और 2025 यदि हम इन 6 सालों के बात करें तो हर साल कुछ बयानक इस्तियां हम देख चुके हैं और आने वाले सालों में भी हम चरूर देखेंगे इसलिए 2023 के दर जहां प्राकर्तिक आपदाएं अपनी चर्म सिमा पर रहेंगी उसके साथ ही गुरू चांडा लियोग का निर्मान भी होगा हमारी मती भ्रम भी होगा यानि आप देख भी रहें कि इस समय पर जैसा राहुल गांदी जी के साथ हुआ है उसको लेकर के कॉंगरेस का जिस तरह से रवया है वो सब के सामने है यानि किसी मुद्दे को राजनितिक रंग दिया जा रहा है जबकि कोई भी अगर थोड़ा सा भी कानुन का ग्यान रखता है तो उन्हें पता है कि वो सुप्रिम कोड जाएंगे उन्हें स्टे मिलेगा उनके सुधस्ता बहाल हो जाएगी लेकिन जान बुच करके सुप्रिम कोड जाने में डिले और इसको राजनितिक रंग देने की कोशिश ये सब गुरु चांडाल योग के प्रभाव के कारण से ही होता है जब व्यक्ति अनाविश्यक किसी ऐसे चीज को तूल देने की कोशिश करता है जो आगे जाकर के उनको लगेगा कि ये हमसे गलती तो हुई है और ऐसा ही कुछ इस मामले में भी जरूर होगा अभी ये बहुत छोटी सी घटनाएं है जो आप देख रहे हैं मैं आपको बहुत पहले ही कह चुका हूँ कि ऐसी बहुत बड़ी-बड़ी घटनाएं अभी होना बाकी है जब आप शीर्ष पदो पर बैठे वे वेक्तियों को बड़े-बड़े ओधों पर बड़े-बड़ से होगा और इसी घटना करम के अंदर कुछ नेड़नाएं विश्व के अंदर ऐसे भी होंगे जो आने वाले समय के अंदर हमें बड़ा नुकसान भी देगे आपने देखा होगा इंटरनेशनल कोट ने पुतिल के गिरिफतारी वारण जारी किये हैं यानि एक ऐसी कोट ने इसे रास्ते देख्ष के खिलाफ गिरिफतारी वारण जारी किये हैं जो उसकी परीदी में ही नहीं आते हैं उनके अधिकार शित्र में ही नहीं आते हैं वो इंटरनेशनल कोट के सदसे ही नहीं हैं और उसके बावजूर भी उनके खिलाफ ऐसे गिरिफतारी वारण जारी ह हैं इस सब चीजें बताने के लिए प्रयाप्त है कि गुरु चांडायोग का प्रभाव कैसे कैसे आने वाले समय के अंदर अपना असर दिखाएगा उरे केवल मैं दो जो मैंने उतारण दिया हैं इनके संदर में नहीं कहा रहा हूं अब बहुत जगे ऐसा देखेंगे सत्ता करता पक्ष में भी देखेंगे भरते जंता पर गश्यंता कांग्रिस में आमाद्मी प्रभाव है उसका इंपक्त तो जरूब और जब सामुहिक तौर पर ऐसी घटनाएं होंगी तो उसके कारण से कुछ घटनाएं ऐसी भी बनेगी जो आने वाले समय के अंदर विन्याश का कारण भी बैदा करेंगी अब इसके साथ ही अपरेल दोजार चौबिस के अंदर फिर अंगारक योग बनेगा यानि कि इस गुरू चांडाल योग के अंदर जो हरकते होंगी जो बीज बोई जाएंगे उनका विश्च का फल यह यह कह लिजे कि उस पेड़ से जो विश्च रूपी फल आएंगे वो आ अब अगारक योग में देखेंगे अर्थात अपरेल दोजार चौबिस के बाद उसटीश को देखेंगे और अपरेल दोजार चौबिस के बाद की इस्तितियां तो बिगड़ना शूरू हूँगी और एक के बाद एक ऐसे परिस्थितियों के निर्वान का जो शमभाले नह अब और फिर समय आएगा मार्च 2025 का जब परिस्तिया है उस मुहाने पर खड़ी होगी जा छे ग्रहों की यूती बनेगी और छे ग्रहों की यूती जिस घर में बनेगी उसका मतलब ही ये है कि ये दुनिया विनाश के मुहाने पर खड़ी होगी दर्शेप पर सारी घटना जो 2020 से 2025 तक की मैं आप लोग के सामने रख रहा हूँ ये बताने के लिए प्रयाप्त है कि ग्रह पहले अपना असर दिखा चुके हैं इसलिए किसी तरह कोई संदे नहीं होना चाहिए कि आने वाले समय के अंदर उग्रह हमें क्या परिस्ति दिखाएंगे कहते हैं कि पूत के पग पालने में दिर जाते हैं जो ग्रहों की यूती 2020 से हमें दिखा रही है जो परिणाम दे रही है दो हजार पच्चिस तक यह लगाता हर साल जारी रहेंगे और जैसे जैसे घटना करम बदलेगा हमारे सामने नई परिस्ति हम आएंगे जिसका आंकलन में आपको दिया है यानि 2020 के अंदर प्राकर्तिक तोर पर हम मजबूर हुए परिणामों को स्विकार करने के लिए 2021 के अंदर हमने परिजनों को खोया 2022 में हमने राचतिक उतल फुतल देखी 2023 में हम आर्थिक मंदी देखेंगे 2024 के अंदर घटनाओं को इस तरह से बदलतावार देखेंगे कि हमारे सामने कोई विकल्प नहीं होगा और हम प्रकर्तिक के सामने घुटने टेकने पर मजबूर होंगे तन मन धन तीनों से हम बहुत ही कमजोर हो चुके होंगे और 2025 में हमारे पास केवल एक ही विकल्प रहेगा और वो रहेगा महायुद का इसलिए दाश्यक को 2020 की पठका था 2025 के तरफ बढ़ रही है और हम मिड में खड़े हैं और जब पीछे मुण कर देखते हैं और फिर आगे देखते हैं तो सारी घटनाएं एक के बाद एक हमारे आँखों के सामने जिवन धोड़ती है इसलिए वीडियो के माद्यम से मैंने आपको 2020 से 2020 का एक व्यापक रूप रेखा मैंने आप लोग के सामने रखी है कि क्या होने वाला है कैसे होने वाला है और उसके कुछ निशान भी मैंने आप लोग के सामने रखे हैं कि किस तरह के गटनाएं हो रही है और लोग उसको किस तरह से ले रहे हैं किस तरह से उसका अनुसरन कर रहे है राजनिती करना गलत नहीं है लेकिन गलत समय पर गलत राजनिती होती है और सही समय पर सही राजनिती होती है यही कारण है कि कई बार हमारे उठाएवे कई कदम हमें बड़े और अच्छे रिजर्ड देते हैं तो कई बार हमारे उठाएवे कदम हमें परिणामों से वन्चित करते हैं दर्शो को उम्मीद करता हूँ उस वीडियो के अंदर मैंने आप लोग की बहुत बड़ी जिक्यासा को शांत करने का प्रयास किया है कि तो हजार बच्चिस तक क्या होगा कैसे होगा कब होगा और इस सब खत्नाओं को आप भविषय में सत्य होताब पाएंगे इसका इक एक अक्षर में सत्य होताब पाएंगे क्योंकि मेरा विशुद्ध जोगतीशे आकलन हैma i7 मैंने ौकी सीभी भावनाओं को शांअUp बिल्कुल भी नहीं किया है उमीद करता हूं दर्शकों मेरा वीडियो आपको जोरूर पसंद आया होगा अगले वीडियो में आप से फिर भेट होगी तब तक हमारे चैनल पर बने रहे हैं चैय हिल चैय भारा